नमस्कार दोस्तों, मैं स्मित मिश्रा स्वागत करता हूं एक बार फिर से आप सभी का mjt education में। दोस्तों, evm hacking को लेकर के Supreme Court में आज पांच घंटे तक लगातार बहस चली। इस बहस के बाद क्या कुछ बातें निकल करके सामने आई, इसको हम लोग जानेंगे आज की इस वीडियो में, इस क्लास में। बिल्कुल आसान तरीके से आपके हर एक डाउट को यहाँ पर मैं क्लियर करने का प्रयास करूंगा। जो चुनाव आयोग के द्वारा वहां पर अर्जी दी गई, जो याचिकाकर्ता जो लोग अर्जी दिए थे उनका क्या कहना था, Supreme Court का इस मामले में क्या कहना था, चुनाव आयोग का क्या कहना था, सिलसिलेवार तरीके से बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर हो जाएगा आज की इस वीडियो में कि EVM hacking पॉसिबल है कि नहीं है, अगर है तो कैसे है, टेम्पर किया जा सकता है तो कैसे है, नहीं किया जा सकता तो कैसे है, सब कुछ हम लोग जानेंगे इस वीडियो में। हालांकि अभी तक का जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं तब news ये है कि Supreme Court ने अपना फैसला जो है वो सुरक्षित रखा हुआ है, लेकिन जो बहस चली है उसको मैं आपको दिखाने वाला हूं। साथ ही साथ EVM hacking को आसान भाषा में समझाने वाला हूं कि क्या प्रोसेस होता है, क्या ये पॉसिबल है कि नहीं। तो आप यहां पर देख पाओगे news आर्टिकल्स हैं। अच्छा, कोई भी चीज इसमें अपने मन से नहीं ली गई है, सब कुछ डोमेन में पब्लिक में मौजूद है, आप देख सकते हो। बड़े-बड़े news एजेंसीज, अखबारों के द्वारा जो भी रिपोर्ट्स हैं, जो भी बातचीत हुई है, वो मैं आपके सामने प्रेजेंट करूंगा, ठीक है ना। चलिए, तो news 18 का आर्टिकल है कि evm ना हैक हो सकती है और ना ही इसे छेड़छाड़ संभव है, ये चुनाव आयोग ने Supreme Court में कहा है। ये तो चुनाव आयोग की तरफ से वो दलील हो गई, मतलब कि एक इनका क्लेरिफिकेशन हुआ कि हमारे हिसाब से ये नहीं हुआ है। पांच घंटे तक सुनवाई चली है। एक्चुअली में केरल में एक मामला आया था, केरल में मॉक चल रहा था, तो उस मॉक के दौरान, मॉक टेस्ट के दौरान एक वोट बीजेपी को एक्स्ट्रा मिल गए थे। इसको लेकर के याचिका दायर हुई थी। ये एक बहुत ही एक अहम पुख्ता समझ लो एक विषय बना आगे चल करके उसमें बातचीत का, जिस पर काफी लंबी बहस भी चली आगे चल करके, उसको भी हम लोग आगे समझेंगे कि वहां पर क्या मामला हुआ था। फिलहाल दो जजों की बेंच ने Supreme Court में ये सुनवाई की, जिसमें जस्टिस संजीव खन्ना और जस्टिस दीपांकर दत्ता थे। तो इन दोनों के सामने सुनवाई हुई और भारत सरकार की तरफ से तुषार मेहता और चुनाव आयोग की तरफ से चुनाव आयोग के अधिकारी गए थे। इसके अलावा प्रशांत भूषण जी, जो कि एक वरिष्ठ वकील हैं, वो विपक्ष की तरफ से याचिकाकर्ता की तरफ से गए हुए थे। जिनके बीच में बहस हुई, ये उनकी मैं बात कर रहा हूं। अब evm क्या होता है पहले इसको समझ लीजिए, फिर आगे बढ़ते हैं, जिससे एक एक चीज आपको क्लियर होती चली चले। evm दोस्तों ये तीन पार्ट्स इसके होते हैं, ये तीनों पार्ट को मिला करके इसे evm बोला जाता है, यानी इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन बोला जाता है। इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन एक इंडिविजुअल या कहें इंडिपेंडेंट एक मशीन सिस्टम है, जिसका किसी भी बाहरी नेटवर्क या बाहरी इंटरनेट से कोई संबंध नहीं है। तो सबसे पहली बात हैकिंग की तो यहीं समाप्त हो जाती है। हैकिंग तब किया जा सकता है जब किसी न किसी तरीके से वो इंटरनेट से जुड़ी हुई हो या किसी न किसी सर्वर से जुड़ी हुई हो, तब वो हैकिंग किया जाएगा, तब उसे एक्चुअल मायने में हैकिंग कहेंगे।
यहाँ पर हैकिंग को जो एक्चुअल में आरोप लगाते हैं वो हैकिंग नहीं, वो अगर सही मामले में, मामले में देखा जाए तो वो टेम्परिंग कह सकते हैं, क्योंकि ये इंडिविजुअल मशीन है, एक मशीन ये हुआ तीनों का, तो इसका किसी दूसरे मशीन से कोई संबंध नहीं है। तो इस हिसाब से अगर कुछ किया जाएगा तो इसी में किया जाएगा, तो वो टेम्परिंग हुआ। हैकिंग तब होगा जब इंटरनेट से जुड़ा होगा, कोई बाहरी, कोई दूर बैठ करके उसको हैक करने की कोशिश करे, वो है हैकिंग, ठीक है ना। तो ये टेम्परिंग वाला क्या मामला है इसको भी देख लेते हैं। इसमें ये वाला जो आपको हिस्सा दिख रहा है ये होता है बैलेट, या इसे बैलेट यूनिट कहते हैं। बैलेट यूनिट ये वो होता है जिसमें कैंडिडेट का नाम, फोटो वगैरह लगी रहती है, सिंबल लगा होता है और यहाँ पर ये बटन्स बनी हुई होती हैं और इसको क्लिक करने के बाद आप अपने पसंदीदा कैंडिडेट को वोट करते हो। और ये vvpat है। vvpat मतलब voter verifiable paper audit trail. ये ये वो यूनिट है, ये वो आ, मशीन है या सिस्टम है जो ये दिखाती है कि कैंडिडेट ने जहां पर वोट किया, मतलब जिसका बटन दबाया, तो उसकी पर्ची यहां पर निकल करके आती है। ये पर्ची सात सेकंड तक शो होती है और सात सेकंड में आपको पता चलेगा कि आपने जिस सिंबल पर वोट किया है, जिस कैंडिडेट को वोट किया है, वो उस तक गया है कि नहीं। आपका ये स्लिप यहाँ दिखेगा। हाँ, स्लिप आपको मिलेगा नहीं, स्लिप यहीं नीचे बॉक्स में गिर जाएगा, ठीक है ना, लेकिन सात सेकंड तक दिखेगा। इसके बाद एक तीसरा यूनिट है, ये कंट्रोल यूनिट। ये वहां पर जो अधिकारी बैठे होते हैं जो पोलिंग बूथ पर, उनके पास होता है। ये कंट्रोल यूनिट क्यों जरूरी है? कंट्रोल यूनिट दोस्तों इसलिए जरूरी है क्योंकि क्या होता है कि लोग जैसे कि कोशिश करेंगे कि हम तीन चार बार दस बार दबा करके अपने कैंडिडेट को ज्यादा से ज्यादा वोट दे दें, तो ऐसा हो सकता है। इसलिए कंट्रोल यूनिट से क्या होता है, जैसे ही जब अगर आप लोग वोट देने गए भी होगे, देखे हो भी होगे, जब वोट देने जाता है कोई भी, कोई भी व्यक्ति जाता है वोट देने, नागरिक, तो जब वो जाता है तो उससे पहले यहाँ कंट्रोल यूनिट से एक यहाँ पर एक कहे कि कमांड दिया जाता है। उस कमांड देने के बाद यहाँ ग्रीन लाइट जल जाती है और उसके बाद ही आप वहाँ बटन दबा पाते हो, वोट कर पाते हो। और जैसे ही बटन दबा दिए तब आपका तेज से आवाज आएगी टी करके, उसके बाद आपका जो है यहाँ काउंट हो जाएगा, सात सेकंड तक यहाँ शो होगा। अब आपका वोट कंप्लीट हुआ। अगला वोट करना होगा तो इसे अगली बार फिर दबाना होगा, तभी आप यहाँ पर दबा सकते हो। कोई कैंडिडेट ऐसा चाहे कि हम जल्दी जल्दी आठ दस बार दबा दें तो उससे कोई फायदा नहीं है, जब तक ये कंट्रोल यूनिट से कमांड नहीं देगा कि हाँ अब ग्रीन सिग्नल है, अब आप दबाओ, तब तक कोई फायदा नहीं है, ठीक है। तो ये कंट्रोल यूनिट होता है जो अधिकारी के पास होता है, ठीक है। अब ये चीजें आपको समझ में आ गई। बनाया किसने इसे? इसे बीईएल ने बनाया है, भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड और इलेक्ट्रॉनिक कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया, इन दोनों के द्वारा मिलकर के इसे बनाया गया है। पूर्णतया भारतीय है, किसी भी विदेशी कंपनी या किसी भी देश के द्वारा इसमें कोई भी योगदान नहीं है, उसके द्वारा नहीं बनाया गया है। पूर्णतया ये भारतीय डेवलप्ड ये मशीन है, EVM इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन।
कब से यूज हो रहा है? तो दोस्तों इसका ट्रायल तो 2001 से ही किया जाना शुरू हो गया था। कुछ विधानसभा में राजस्थान, दिल्ली वगैरह के कुछ 25 ऐसे कॉन्स्टिट्यूएंसीज में यूज किया गया था, लेकिन प्रॉपर तरीके से 2004 से यूज हो रहा है। ये सब एक एक बात नोट करके रखते चलिए, अभी अंत में ये आपको काम आने वाला है जब सारे सवालों का जवाब मैं देना शुरू करूंगा कि जो जो सवाल पूछे जाते हैं, जिसको लेकर के आरोप लगते हैं, उनके जवाब कब कब क्या क्या हैं। वैसे vvpat पहले शुरुआत से यूज नहीं होता था। vvpat का यूज जो है, इसका यूज 2014 से किया जाना शुरू हुआ। इससे पहले केवल यही बैलेट यूनिट होता था। बैलेट यूनिट में क्या होता है कि आप दबाते हो बटन तो आपको मतलब भरोसा मिल जाता था, हाँ चलो हमने ये दबाया, यहाँ देखो लाल बत्ती जल गई, मतलब ये अपना हो गया, इनको वोट हो गया। तो ये होता था पहले। तो कैंडिडेट अपने आप को समझ के आ जाता था, चलो हमने मशीन में दबा दिया है, जो कुछ काउंट होगा सही काउंट होगा। लेकिन 2014 में इस पर काफी ज्यादा विरोध होने लगे, काफी मतलब इसको लेकर के बातचीत चल रही थी, तो इसको लेकर के यहाँ पर vvpat जोड़ा गया, जिससे वोटर्स जो हैं वो भी वेरीफाई कर सके खुद ही, यानी कि जिसको वो बटन दबा रहे हैं उसको जा रहा है कि नहीं। तो ये बेसिकली vvpat एक प्रिंटिंग मशीन है जो आपको प्रिंट आउट देती तो नहीं है, लेकिन प्रिंट आउट निकल करके ये बैलेट बॉक्स में स्टोर हो जाती है। तो अब इसका मतलब है यहां से तो हैकिंग नहीं पॉसिबल है, तो फिर कैसे टेम्परिंग पॉसिबल है और क्या-क्या हो सकते हैं तरीके। तो और आरोप लगाए जाते हैं कि नहीं साहब ऐसा हुआ कि बाद में इसको इधर-उधर कर लिया गया, हेर फेर कर लिया गया। तो चलिए उसको भी जान लेते हैं। तो देखो क्या होता है ना कि जब ये evm जो है इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन, मतलब जब मैं evm बोलूं तो इसका मतलब ये तीनों का तीनों संयुक्त रूप, तो ये, ये तीनों का तीनों संयुक्त रूप जो होता है, जब ये लाना होता है ना तो ये कंपनी के पास से सीधे आती है स्ट्रांग रूम में। स्ट्रांग रूम जो होता है ये जब जिले में बनाया जाता है बहुत ही हाई सिक्योरिटी के अंतर्गत रखा जाता है। सीसीटीवी की निगरानी इस पर रहती है चौबीसों घंटे। इसके अलावा बाहर बैठे हुए जो लोग होते हैं, ये विभिन्न प्रकार के जो दलों के जो रिप्रेजेंटेटिव होते हैं वो यहाँ पर होते हैं और वो भी रात भर जग करके बिल्कुल निगरानी करते रहते हैं। बाहर एलईडी टीवी, टीवी भी लगी रहती है, उसमें भी मॉनिटर में दिखता रहता है सीसीटीवी का लाइव फुटेज। दूसरी बात, अब जब यहाँ स्ट्रांग रूम से लेकर जाए जाते हैं तो बिल्कुल रैंडम तरीके से ले जाए जाते हैं, किसी को नहीं पता होता है कि कौन सी कॉन्स्टिट्यूएंसी में कौन सा मशीन जाएगा, बिल्कुल रैंडम तरीके से जाता है ये। इसके अलावा जब ये यहाँ से गया, वोटिंग बूथ पर गया, वहां भी रैंडम तरीके से गया। जब सबके सामने जो विभिन्न प्रकार के दलों के जो रिप्रेजेंटेटिव वहां पर मौजूद होते हैं, आप भी जाते होगे वोट देने तो आप देखते होगे शुरुआत में ही जो अलग-अलग पार्टीज के, चाहे बीजेपी हो, कांग्रेस हो, सपा हो, बसपा हो, अलग-अलग कैंडिडेट के जो उम्मीदवार के जो रिप्रेजेंटेटिव होते हैं, जो कार्यकर्ता लोग होते हैं कह सकते हैं, वो लोग बैठे रहते हैं और हर प्रकार की मदद करते हैं अपने-अपने तरीके से। जैसे किसी का उसमें नेम लिस्ट है कि नहीं है, कैसे वोट देना है, कैसे क्या करना है, मतलब सब अपने तरीके से समझाते हैं। तो प्रॉपर तरीके से वो भी लोग वहां मौजूद रहते हैं। तो उनकी मौजूदगी में शुरुआत में ही सील खोला जाता है, वोटिंग शुरू होने से पहले ही वहां पर दिखाया जाता है कि देखो ये, ये चीज है, इसमें ऐसा ऐसा होगा, एक मॉक करके दिखाया जाता है। उसके बाद ये बिल्कुल क्लियर किया जाता है कि अब यहाँ पर आपके सामने ये नंबर खुल रहा है, ये मशीन खुल रही है, ओपन हो रही है, अब यहाँ वोटिंग शुरू होगा। ठीक है जी, वोटिंग प्रक्रिया शुरू होती है और एंड में जब वोटिंग समाप्त हो जाती है तो सभी कैंडिडेट के जो रिप्रेजेंटेटिव होते हैं उनको बुला करके उनके सामने आईडी एक होती है हर एक मशीन पर, तो उस EVM मशीन पर जो आईडी होती है वो नोट कराया जाता है सबको, बाकायदे सबको दिखाया जाता है, हाँ टोटल कितने वोट पड़े हैं ये देखा जा सकता है। तो टोटल कितने वोट पड़े हुए हैं, मान लीजिए जैसे 1500 वोट पड़े हुए हैं तो 1500 वोट दिखाया जाएगा कि देखो यहाँ से आपके इस बूथ से 1500 वोट पड़े हुए हैं और ये आपकी आईडी है, इस आईडी को आप सब लोग नोट कर लो, ये 1500 वोट आपकी वाली आईडी वाली मशीन में यहाँ पर ये हुए हैं इस मशीन से। ठीक है जी, फिर जब वोटिंग होनी होती है तो सेम वैसे प्रोसेस से ये जाता है, मतलब यहाँ से गया फिर रैंडम तरीके से स्ट्रांग रूम में गया और फिर ये रैंडम तरीके से ही वहां पर जाएगा, मतलब जब काउंटिंग होनी होगी तो काउंटिंग जब होनी होगी तब यहाँ पर जिसको जिसको जो जो वहां पर थे जिनके सिग्नेचर वगैरह हुए रहते हैं कैंडिडेट के रिप्रेजेंटेटिव, उनको बुला करके दिखाया जाएगा कि भैया अपनी आईडी मैच कर लो। आईडी मैच करने के बाद आप मिला लो कि इस मशीन में कितना वोट था, ये भी आप देख लो। दूसरी बात, अगर इनमें से किसी भी मशीनों में जो रखा गया है उनमें से आप किसी पांच मशीन को उठाओ और पांच मशीन का जो जितने भी इस बैलेट बॉक्स में जितने वोट स्टोर हैं VVPAT में इसका और इसमें जो आ रहा है कमांड इसका काउंटिंग करके मैच करा लो। ठीक है, मतलब जैसे हर एक कॉन्स्टिट्यूंसी से पांच मशीन उठाई गई और कहा गया कि देखो इनमें से ये पांच में से आप जो भी आपका मन करे उस पांच को बता दो, सिलेक्ट कर दो, उसमें से हम उठाएंगे और ला करके आपको सामने काउंट करके मैच करा लिया जाएगा। क्योंकि जितना प्रिंट आउट इसमें गया होगा उतना ही अगर यहाँ कमांड दे रहा होगा तब तो सही है, नहीं तुरंत प्रक्रिया इसकी रोक दी जाएगी वहीं पर, कोई भी अगर हेरफेर ज्यादा कम पाया जाता है तो। तो ये पांच रैंडम तरीके से मिलाया जाता है। अब इसमें लोगों का सवाल उठता है भाई सब क्यों नहीं मिलाए जाते हैं, तो सब मिलाने का मतलब फिर वही पुराने वाले टाइम पर चले गए, तो EVM का मतलब ही क्या हुआ, जब वैसे ही काउंट करना है भाई तो पुराने वाले टाइम का ही नहीं सही था, उतना ही लेट लगता, फिर से चार दिन पांच दिन बाद रिजल्ट आते। तो EVM इसीलिए लाया गया था कि जिससे तेजी से इसका काउंटिंग हो सके, साथ ही साथ पेपर वगैरह भी बच सके, तो इसलिए केवल पांच का किया जाता है समय बचाने के लिए। ठीक है, इतना सब होता है। उसके बाद जो है रिजल्ट अनाउंस किया जाता है लास्ट में जो भी होता है। अब एक एक करके देखते हैं कि Supreme Court में आज क्या-क्या बात पर बहस हुई और क्या-क्या नतीजे निकल करके सामने आए। तो यहाँ पर देखिए, association for democratic reforms ADR नाम से एक संस्था है, इनके समेत कई लोगों ने कोर्ट में याचिका दायर की थी और स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव सुनिश्चित करने के लिए EVM में पकड़ने वाले सभी वोटों का सत्यापन VVPAT मशीनों से करने की मांग की। मतलब जितने भी EVM में वोट पड़े उस सभी का सत्यापन किया जाए, केवल पांच मशीन का नहीं। ये याचिकाकर्ता ने याचिका दायर की थी। फिर इस पर चुनाव आयोग का कहना था कि भाई हम पांच करते हैं और वो भी रैंडम तरीके से VVPAT से मिलान करते हैं, इतना इनफ है। अगर सभी अगर EVM का करने लगेंगे ना, मिलान करने लगेंगे ना, तो तीन दिन चार दिन लग जाएगा, तो फिर वही टाइम जाएगा, इतना क्या फायदा होगा, तो ये बिल्कुल बेसलेस है। अच्छा जी, इसके बाद कोर्ट ने पूछा कि EVM की प्रोग्राम मेमोरी में क्या कोई छेड़छाड़ हो छेड़छाड़ हो सकती है।
प्रोग्राम मेमोरी में। तो चुनाव आयोग ने कहा इसे बदला नहीं जा सकता है बिल्कुल भी, ये एक फर्मवेयर है। फर्मवेयर जो होता है सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर के बीच का चीज होता है, इसे बिल्कुल भी बदला नहीं जा सकता है। दूसरी चीज, पहले रैंडम तरीके से evm का चुनाव करने के बाद मशीनें विधानसभा के स्ट्रांग रूम में जाती हैं, रैंडम तरीके से जाते हैं, किसी को नहीं पता होता है कि कौन सी मशीन किस कॉन्स्टिट्यूंसी में जाएगी, कहां पर किसकी किस बूथ पर वोटिंग होगी, बिल्कुल रैंडम रहता है। दूसरा, राजनीतिक पार्टियों के प्रतिनिधियों की मौजूदगी में ये लॉक किया जाता है स्ट्रांग रूम को, सीसीटीवी कैमरे की निगरानी भी की जाती है। कई ऐसे स्ट्रांग रूम में सामने मॉनिटर भी लगे रहते हैं और उसमें दिखता भी रहता है कि सीसीटीवी के फुटेज के तहत क्या चीजें हो रही है, क्या चीजें चल रही हैं। उसके बाद वहां पर एकदम बिल्कुल हाई सिक्योरिटी भी रहती है। फिर चुनाव आयोग ने देश के सर्वोच्च न्यायालय के समक्ष एक्सप्रेस किया कि evm एक स्वतंत्र मशीन है, इस पर कोई छेड़छाड़ नहीं होगी और हैक तो बिल्कुल नहीं किया जा सकता है। vvpat को फिर से डिजाइन करने की कोई जरूरत नहीं है। कुछ लोग कह रहे थे कि vvpat को फिर से डिजाइन किया जाए, जो प्रिंट आउट निकलता है वो प्रिंट आउट जो आते हैं वोट करने वोटर्स उनको दिया जाए। तो इस पर Supreme Court ने पूछा इनसे चुनाव आयोग से कि क्या ऐसा हो सकता है, क्या जो पर्ची निकलती है वो कैंडिडेट को दिखाया जा सकता है कि चलो ठीक है घर ना ले जाओ, दिखा करके उसी में फिर से डाल दो, क्या ऐसा हो सकता है? ये Supreme Court से पूछा गया और Supreme Court ने चुनाव आयोग से पूछा। तो चुनाव आयोग ने कहा कि देखो अगर ऐसा होगा तो फिर मैनिपुलेशन संभव हो जाएगा, मैनिपुलेट किया जा सकेगा और कहीं पर भी दबाव के तहत कुछ भी किया जा सकता है, फिर दिक्कत आने लगेगी, वो फेयर तरीके से नहीं हो पाएगा। क्योंकि आप जानते हो अलग-अलग क्षेत्र में अलग-अलग दावेदारी होती है, रंगबाजी होती है, बहुत सारी चीजें होती हैं, ठीक है ना। तो इसलिए अगर ऐसा होने लगेगा कि पर्ची निकली पर्ची देखे उसके बाद उसमें डाल रहे हैं, तो बहुत सारी चीजें हो सकती है। ये चुनाव आयोग ने कहा कि फिर इस पर कंट्रोल गड़बड़ हो जाएगा, दिक्कत हो जाएगी। फिर पूछा गया कि क्या vvpat में कोई दिक्कत हो सकती है या आपका इसमें कंट्रोल यूनिट में कोई दिक्कत हो सकती है, तो इन्होंने कहा vvpat सिर्फ एक प्रिंटिंग मशीन है, ये केवल प्रिंटर की तरीके से है, इसमें और कुछ अपलोड नहीं किया जा सकता। कंट्रोल यूनिट जो होता है इसमें भी कुछ अपलोड नहीं होता है, ये शुरुआत में ही सबको दिखाया जाता है। और हर एक मशीन में बटन नंबर भी जो होता है ये भी अलग-अलग होता है और रैंडम होता है, इसमें भी कोई छेड़छाड़ नहीं हो सकती है। मशीन का निर्माता भी नहीं जानता है कि कौन सा बटन किस पार्टी को दिया जा रहा है, यानी जिसने मशीन बनाया हुआ है बीईएल और भारत इलेक्ट्रॉनिक्स वाला, उसको भी नहीं पता होता है कि कौन सी बटन इसमें होगी जो किसको अलॉट की जाएगी। मतलब ऐसा फिक्स नहीं है कि जैसे टॉप पर बीजेपी रहेगा, सेकंड पर कांग्रेस रहेगा या किसका रहेगा। इस बटन नंबर को कोई आ, किया नहीं जाता, ये भी रैंडम किया जाता है, ठीक है ना, हर एक मशीन का। और ये बाद में चुनाव आयोग वहां डिसाइड किया रहता है, तो किसी को पता नहीं रहता है, मशीन जो बनाया रहता है इवन उसको भी नहीं पता रहता है कि कौन सी बटन किस पार्टी को अलॉट की जाएगी, जिससे वो मतलब कि ऐसा ना आपको लगे कि मान लो जहां से बन के आती है वहीं पर छेड़छाड़ हो गई हो, तो उसको भी नहीं पता है क्योंकि उसमें भी बटन रैंडम रहती है। अब कुछ लोगों का डाउट ये रहता है कि नहीं नहीं साहब, ऐसा होता है कि एक लाख तक सही सही वोट पड़ते हैं, एक लाख के ऊपर अगर वोट पड़ने लगते हैं तो वो बीजेपी को जाते हैं, ठीक है, विपक्ष का ये कहना है। तो इसको भी लेकर के मॉक करके देखा जा चुका है, चेक करके देखा जा चुका है, इसमें ऐसा भी कोई सिस्टम नहीं है ऐसा कि एक लाख के बाद वो हो जाएगा, ठीक है ना। और दूसरी बात ये कि फिर ये बात आई कि केरल वाली बात, कि केरल में अभी जो मामला हुआ वो क्या था। केरल में जो कासरगोड में मॉक पोल के दौरान EVM में गड़बड़ी की खबर मिली, ये क्या थी? तो चुनाव आयोग ने कहा ये बिल्कुल झूठी खबर थी, ये अर्थ का अनर्थ करके बताया गया। एक्चुअली में मॉक चल रहा था, मॉक मतलब कि एक ट्रायल होता है जिसमें चुनाव आयोग जो है वो अधिकारियों को या बाकी लोगों को दिखा करके करके सैंपल दिखाते हैं, मॉक टेस्ट करके दिखाते हैं कि देखो ऐसे ऐसे ये काम करती है, ऐसे ऐसे वोट डाले जाते हैं, आप भी आपके आ करके मॉक करके देख लो। तो वहां पर ऐसे मॉक टेस्ट चल रहा था और उस मॉक में क्या हुआ कि जो जैसे क्या होता है ना कि ये मॉक चल रहा है अभी, वहां पर डाले, बातचीत चल रही है और उसी बातचीत में जो क्लियर करना था वो क्लियर नहीं किया गया और उसी क्लियर करने की बजाय फिर से उस दबा दिया गया। तो इसीलिए एक वोट जो था वो बीजेपी को एक्स्ट्रा चला गया था। इसको लेकर के यहाँ पर इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने कहा कि वो मॉक चल रहा था और उस मॉक में सबको जो वहां मौजूद थे उन सबको पता है कि हाँ ये इस वजह से हुआ है यहाँ पर, क्योंकि सबको समझाया जा रहा था और वो करके दिखाया जा रहा था तब हुआ ऐसा। ऐसा नहीं है कि जब वोटिंग होता है तो इस पर कोई ऐसा कोई टेक्निकल एरर होकर के आया, मशीन में कोई गड़बड़ी नहीं थी, वो जो वहां मौजूद थे वो सबको पता था, बस उसको अर्थ को अनर्थ करके वायरल किया गया है। ये वहां पर कहना था चुनाव आयोग का Supreme Court में। अब EVM क्यों बेवफा है भाई, क्यों लेकर के सब लोग कहते हैं EVM बेवफा है? तो देखो ये ऐसा नहीं है कि केवल एक पार्टी करती है, दो पार्टी करती है, तीन पार्टी करती है। 2004 से ये शुरू हो रहा है EVM में चुनाव। 2004 में आप सबको पता है कांग्रेस की सरकार बनी, 2009 में कांग्रेस की सरकार बनी, तब भी EVM चल रहा था, तब भी EVM से वोटिंग हो रही थी। 2014 में बीजेपी की सरकार बनी। 2004 से ये चल रहा है EVM, और अगर पूरा शुरुआत से ही बात करें 2001 से चल रहा है। इस पर आरोप लगते रहे हैं कि EVM बेवफा है। जब कोई जीत जाता है तो EVM उसके लिए वफादार है, और जब कोई हार जाता है तो EVM पर ठीकरा फोड़ देता है, क्योंकि उसे भाई रिस्पॉन्सिबल भी होना होता है अपने पार्टी लीडर के सामने। तो ऐसा कुछ नहीं है। अभी आप देखो बहुत सारे राज्यों में चुनाव हुए, उन राज्यों में अलग अलग नतीजे आए। जैसे अभी पांच राज्यों के रिसेंटली चुनाव हुए थे तो उसमें तेलंगाना में तो जीत गए कांग्रेस वाले, बाकी जगहों पर हार गए। तो फिर जीतने के बाद कह रहे हैं कि कांग्रेस जो है ये दक्षिण भारत के लोग जो हैं ये मंदिर वोट पर या मंदिर पॉलिटिक्स में नहीं काम करते हैं, इसलिए वहां पर सत्य की जीत हुई। और उत्तर भारत में कह रहे हैं कि EVM बेवफा है, EVM से छेड़खानी हुई। तो भाई सब अपने अपने इंटरेस्ट के अनुसार बोलते हैं, और इन उन्हीं लीडर के चक्कर में स्टूडेंट या युवा जो बाकी लोग हैं वो इन्फ्लुएंस होकर के आपस में लड़ते रहते हैं, लड़ते रहते हैं। जितने भी लोग हैं जो अपने अपने नेता को लेकर के लड़ते रहते हैं, मतलब कि गाली गलौज करने लगते हैं सब कुछ, और बाद में पता चलता है वही लीडर दूसरी पार्टी में चला गया, ठीक है। तो ऐसा भी ना करें, ऐसा कुछ नहीं है। ये सब बड़े लेवल पर वहां पर जांच होती है, अच्छे लेवल पर वहां पर आ, सब जांच पड़ताल चल करके Supreme Court में मामला चला है। कई बार इस पर वो भी उठे हैं। 2017 में इवन चुनाव आयोग ने साफ तौर पर सबको इन्वाइट किया था कि भैया आपको अगर आप में से किसी को भी लगता है कि EVM hack हो सकती है तो आओ यहाँ पर आकर के हैक करके दिखाओ, मैं आपको इनाम भी दूंगा। और ऐसा भी नहीं है कि आप एक प्रोग्राम आयोजित किया जा रहा है उसी में बुलाकर लाओ, दुनिया के किसी भी व्यक्ति को कभी भी बुलाकर ले आओ, चुनाव आयोग की ऑफिस में ले आओ, और वो अगर हैक करके दिखा दे तो फिर यहाँ पर ये EVM का मैं खुद ही करवाना बंद कर दूंगा और उसको अवार्ड भी दूंगा। तो सभी पार्टियों से कहा गया कि किसी को भी कोई डाउट लगता है तो आओ और बुला के लाओ और हैक करके दिखवा दो। ये ओपन चैलेंज दिया गया चुनाव आयोग के द्वारा 2017 से ही। अभी तक कोई पार्टी गया नहीं वहां पर, किसी भी पार्टी का कोई लीडर, बस दावे करते हैं आकर के कि EVM भैया हैक हो गई या EVM टेम्पर हो गई। ठीक है, तो सबसे पहली बात तो evm hack बोलना ही सबसे बड़ी बेवकूफी है। EVM टेम्पर बोलो तब तो समझ में आता है क्योंकि वो एक इंडिविजुअल मशीन है। ठीक है, अब चुनाव आयोग की ये बेसिक चीजें रही। राजीव कुमार जी मुख्य चुनाव आयुक्त हैं और ज्ञानेश कुमार और सुखबीर सिंह संधू जी ये इलेक्शन कमिश्नर हैं। इस पर लेकर के मैंने अभी एक वीडियो भी बनाई थी कि अभी हाल फिलहाल में कुछ मामले देखे गए हैं जब चुनाव आयोग ने कुछ मनी जो है कुछ पैसे का ट्रेल पकड़ा हुआ है, कुछ पैसे और कुछ संपत्तियां जब्त की हुई हैं, जो कि हाईएस्ट इवर है, चौंतीस परसेंट ज्यादा है पिछले वाले चुनाव के। तो इसको लेकर के मैंने आपको ये वीडियो दी थी, तो अगर आपने नहीं देखा तो इसको जरूर देखिएगा। जाते जाते मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछना चाहूंगा कि भारत का चुनाव आयोग का वर्णन भारतीय संविधान के किस भाग में किया गया है? कमेंट करके इसका आंसर बताइए। और अगर आप ये जानना चाहते हैं इसके बारे में और ज्यादा तो आप ये वीडियो भी जरूर देखिएगा। फिलहाल ये वीडियो कैसी लगी आप कमेंट करके हमें जरूर बताना। और यहाँ तक अगर आ गए हो साथियों तो एक रिक्वेस्ट है आपसे, चैनल को सब्सक्राइब कर लो। चैनल को सब्सक्राइब करने का कोई चार्ज आपको नहीं देना है, मात्र एक सेकंड लगेगा, आप जल्दी से इसको सब्सक्राइब कर लो। ऐसी और वीडियोज आप तक मैं लाने का प्रयास करता रहूंगा। वीडियो कैसी लगी है आप लोग जरूर कमेंट करके हमें बताना, और इस पर आपकी क्या राय है ये भी आप खुल करके हमें बता सकते हो। Thank you so much, मिलेंगे अगली क्लास में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।